नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में यहाँ पर मैं जो मैच कवर करूँगा वो है ड्रीम इलेवन स्पाइस का आज के दिन का लास्ट टी टेन मुकाबला, जो यहाँ पर खेला जाने वाला है team N W versus team C C के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों टीम्स में आपके लिए कौन सा प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, किस प्लेयर को आप लोग कैप्टनसी दे सकते हैं, किस प्लेयर को आप लोग अपनी टीम में वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं और कौन सा प्लेयर आपके लिए जैकपॉट रहेगा इस मैच में। तो इसीलिए अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हैं, कुछ अर्न करना चाहते हैं, तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो भी मेरी फाइनल टीम होगी लाइनअप या टॉस के बाद, जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी, जिस टीम के साथ मैं खुद कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूंगा, वो टीम अगर आप लोग चाहते हैं आपको मिले तो उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां पर उनचास सौ से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम से अच्छी खासी अर्निंग कर रहे हैं। तो आप लोग भी अगर टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं, इसका जो लिंक है वो मैंने आपको कमेंट सेक्शन में दे रखा है। आपको कमेंट सेक्शन में जाना है, जो सबसे पहले नंबर पे कमेंट हो, जो सबसे टॉप पर कमेंट हो, जो कमेंट पिन किया गया हो, वो मेरे चैनल का लिंक होगा, जिस पर क्लिक करके सीधा आप लोग हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे और बाकी मेंबर्स की तरह फ्री टीम्स का प्रॉफिट उठा पाएंगे। अगर लिंक वर्क ना करे, कमेंट में ही आपको चैनल का नेम भी मिल जाएगा, जिसको सर्च कर कर भी आप लोग हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे, तो एक लाइक ज़रूर वीडियो को कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो, पहली बार मेरी आवाज़ सुन रहे हो या पहली बार मेरे चैनल्स की वीडियोस को वॉच कर रहे हो, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो घंटा है उसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर ये काम कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं बात करूँगा सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन की। तो विकेट कीपर सेक्शन में आपको यहाँ पर दो पिक नज़र आने वाली है। पहली पिक यहाँ पे टेडी बिशॉप की है और दूसरी पिक यहाँ पे शेरवन चार्ल्स की है। तो अगर यहाँ पर मैं बात करूँ एंड्रयू को, तो इनको अभी तक मौका नहीं दिया गया है, तो ये आपके लिए एक बेकार पिक रहने वाले हैं। तो अगर मैं बात करूँ टेडी बिशॉप की, तो ये आपको ओपन करते हुए नज़र आ जाएंगे। इन्होंने दो मुकाबले खेले, दो मुकाबले में इनको स्टार्ट काफ़ी अच्छा मिला है, काफ़ी अच्छा ये स्कोर कर देते हैं, लेकिन उसके बाद अपनी इनिंग्स को ये बड़ा नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि कुछ ज़्यादा ही अटैकिंग खेल रहे हैं और जो अच्छी गेंदें होती हैं बॉलर्स की उस पर भी कुछ बड़ा हिट करना चाहते हैं, इसी कारण से ये आउट हो जाते हैं। उसके अलावा चार्ल्स की मैं बात करूँ तो ये आपको मिडल ऑर्डर में बैटिंग करते हुए नजर आ जाएंगे। तो इसीलिए आपके लिए जो सबसे बेस्ट पिक यहाँ पर रहने वाली है हेड टू हेड टीम में, वो आपके लिए यहाँ पर टेडी बिशॉप की रहने वाली है। बैटिंग सेक्शन की मैं बात करूं तो आपको यहाँ पर फोर्सेथ को अपनी टीम में ट्राई करना है, जो कि अपनी टीम के लिए नंबर तीन पर बैटिंग कर सकते हैं। काफ़ी बड़ा नाम है ये और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ये बॉलिंग भी करवा सकता है, लेकिन टूर्नामेंट में अभी तक जितने मैचेस खेले गए हैं वहाँ पर इन्होंने बॉलिंग नहीं करवाई है।
और बैटिंग से भी इनका कोई खास योगदान नहीं रहा है, लेकिन अपनी टीम का कैप्टन है, किसी भी मैच में अच्छा परफॉर्म कर सकता है, तो इसीलिए हम लोग इसको अपनी टीम में लेकर ज़रूर जाने वाले हैं। उसके अलावा अगर यहाँ पर मैं बात करूँ जॉर्डन की, तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं डिफरेंशियल पिक के तौर पर। एंड फ्रॉन्कोइस की पिक, ये भी आपके लिए बेकार सी पिक रहने वाली है। उसके अलावा यहाँ पर नीचे एस रेजिस को मैं अपनी टीम में ट्राई करूँगा, जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं अपनी टीम के लिए, रन बना रहे हैं, ओपन करने आते हैं, टॉप ऑर्डर पर बैटिंग करते हैं। तीनों मैचेस में इन्होंने, सभी मैचेस में ये ड्रीम टीम में आए हैं और इन्होंने काफ़ी अच्छा शानदार परफॉर्म भी किया है, तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर ज़रूर इनको अपनी टीम में पिक करेंगे। बाकी जो मेरी यहाँ पे लास्ट पिक रहने वाली है वो यहाँ पर सी थॉमस की रहने वाली है। अगर आप लोग यहाँ पे सी थॉमस को नहीं लेना चाहते तो आप लोग यहाँ पे जॉर्डन को ट्राई कर सकते हैं। दोनों काफ़ी ज़्यादा अटैकिंग बैट्समैन हैं और अगर इनको 10-20 गेंदें अगर ये खेल लेते हैं तो आराम से ये 40-50 रन आपके लिए बनाकर दे सकते हैं। तो इनमें से अगर आप किसी को भी ट्राई करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे परसेंटेज के साथ जाऊँगा, सी थॉमस को अपनी टीम में पिक करूँगा, क्योंकि बहुत बार देखा गया है जो ये टी टेन मैचेस होते हैं वहाँ पर परसेंटेज जो खिलाड़ी होते हैं वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर जाते हैं और आपका जो बेफालतू का रिस्क होता है वो आपको लॉस करवा देता है, तो इसलिए यहाँ पर मैं कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहूँगा। ऑलराउंडर सेक्शन की मैं बात करूँ तो आपको एक प्लेयर मिलेगा आंद्रे फ्लेचर, काफ़ी बड़ा नाम है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है। दुनिया की ऐसी कोई भी लीग नहीं जो इसने खेली ना हो, हर लीग में जाकर ये खेलता है और अपना डंका बजाता है, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है इस टूर्नामेंट में। इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हो गया है क्योंकि ये आपको बॉलिंग भी कराते हुए नज़र आ रहे हैं और बॉलिंग ऐसे वक्त पर कराते हैं, एक तो ये दसवां ओवर फेंकने आ जाते हैं या फिर पाँच ओवर के बाद बॉलिंग कराते हैं, जहाँ पर विकेट निकालने के चांसेस होते हैं तो वहाँ पर ये बॉलिंग करा रहे हैं, तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर इनको अपनी टीम में पिक करेंगे। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है। उसके अलावा यहाँ पर हम एलेक्स को अपनी टीम में पिक करेंगे। देखिए ये पिछले मैच में इन्होंने कुछ खास परफॉर्म नहीं किया था, लेकिन इन्होंने बैटिंग काफ़ी अच्छी की थी। अड़तीस के आसपास इन्होंने रन बनाए थे और देख सकते हैं अट्ठासी ड्रीम पॉइंट इन्होंने कर दिए थे और एक विकेट भी इनको मिल गया था। तो अगर मैं बात करूँ इस प्लेयर को कभी कभार बॉलिंग जो है वो नहीं मिलती है, कन्फर्म नहीं है कि प्रॉपर ये आपको दो ओवर की बॉलिंग करके दे सकते हैं। किसी भी मैच में इनको एक ओवर की बॉलिंग दी जाएगी या फिर बॉलिंग नहीं दी जाएगी। हालांकि बैटिंग तो ये कर लेते हैं, पिछले मैच में इन्होंने बता दिया। उसके अलावा यहाँ पर हम डेंड्रो चार्ल्स को पिक करेंगे। ये भी एक ऐसा प्लेयर है जिसको एक ओवर की बॉलिंग दी जा रही है और अभी तक इसने टूर्नामेंट में अपना दो ओवर बॉलिंग स्पेल नहीं करवाया, लेकिन पिछले मुकाबले में इन्होंने अपने एक ओवर के बॉलिंग स्पेल में ही एक विकेट हासिल कर लिया था। तो इसलिए यहाँ पर मैं इसको अपनी टीम में पिक करके रखने वाला हूँ, क्योंकि किसी भी मैच में इसको दो ओवर दिए जा सकते हैं बॉलिंग के लिए, बाकी एक ओवर तो ये कन्फर्म कन्फर्म है, कराता ही कराता है। बाकी जो मेरी यहाँ पे लास्ट पिक होगी वो यहाँ पे डीनेट की रहने वाली है, जो कि आपको प्रॉपर दो ओवर की बॉलिंग करके दे सकते हैं। अगर आपको ये दो ओवर की बॉलिंग करके नहीं देंगे तो एक ओवर की कंफर्म बॉलिंग दे सकते हैं। और पिछले मुकाबले में नंबर तीन पर ही बैटिंग करने आ गए थे, क्योंकि उससे पिछले मुकाबले में इन्होंने अपनी टीम को हारा हुआ मैच जिता दिया था अपने अपनी दम पर। उस मैच में इन्होंने पचास रन बनाए थे और अपनी टीम को वन साइडेड विन करवा दिया था। लेकिन जो पिछला मुकाबला हुआ था वहाँ पर ये काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे थे, एक छक्का लगा चुके थे, लेकिन दूसरा हिट लगाने के चक्कर में ये आउट हो गए थे। लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बड़ा प्लेयर है और आपको अच्छा खासा परफॉर्म करके दे सकता है, तो इसीलिए यहाँ पर मैं इनको अपनी टीम में लेना चाहूँगा।
बॉलिंग की मैं बात करूं तो यहाँ पर हम एडसन जैक्सन को अपनी टीम में ट्राई करेंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ये आपको दो ओवर की बॉलिंग कराता हुआ नजर आ जाएगा और एक मैच में इसने दो विकेट निकाले थे, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर आप इनको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। अगर यहाँ पर मैं बात करूँ बड्डी की तो काफ़ी अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं, लेकिन टूर्नामेंट में इनको विकेट नहीं मिल पा रहे हैं, क्योंकि इनको सिर्फ एक मुकाबला मुझे याद है जहाँ पर इनको विकेट मिला था। उसके अलावा पिछला मुकाबला आप देख सकते हैं इनको ये विकेट लेस गए थे और काफ़ी ज़्यादा इनकी पिटाई हुई थी, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है। पावर प्ले में अपना पहला ओवर बॉलिंग का लेकर आता है तो उसमें विकेट निकालने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो आप लोग इस प्लेयर को जीएल में ज़रूर ट्राई करेगा हेड टू हेड में अगर आप इनको नहीं करना चाहते हैं तो। उसके अलावा यहाँ पर हम डी साइरस को अपनी टीम में ट्राई करेंगे, जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों करा लेते हैं और एक मैच में इन्होंने अपनी टीम के लिए काफ़ी अच्छी हार्ड हिटिंग भी की थी, चालीस के आसपास रन इन्होंने मात्र बीस गेंदों में बना दिए थे, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाले हैं, तो यहाँ पर हम इनको भी पिक करेंगे। बाकी जो मेरा यहाँ पे लास्ट प्लेयर रहने वाला वो यहाँ पर जे नॉयल रहने वाला। इनको लेने का रीज़न सिंपल सा यहाँ पर ये है क्योंकि ये स्पिन बॉलिंग करवाते हैं और यहाँ पे स्पिनर्स के विकेट्स लेने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, तो इसी कारण से मैं यहाँ पर इनको अपनी टीम में पिक कर रहा हूँ। बाकी अगर आप इनकी जगह पर लेना चाहें तो डी जॉर्ज को भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आप इनको नहीं लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जे बड्डी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा जैकपॉट प्लेयर हो सकता है जीएल के लिए। तो जो मेरी हेड टू हेड टीम है वो क्रिएट हो चुकी है दोस्तों। मैंने अपनी इस टीम में पाँच प्लेयर NW के लिए हैं, छः प्लेयर मैंने टीम सीसी के लिए हैं। कॉम्बिनेशन की मैं बात करूँ तो मैंने one wicket keeper, three batsman, four allrounders, three bowlers का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। टीम प्रीव्यू की मैं बात करूं तो विकेट कीपर सेक्शन में मैंने यहाँ पे टेडी बिशॉप को लिया है, जो कि अपनी टीम के लिए ओपन करने आते हैं और काफ़ी अच्छा बैटिंग कर लेते हैं। उसके अलावा यहाँ पर मैंने बैटिंग सेक्शन में एस रेजिस को लिया, जो कि अपनी टीम के लिए ओपन करने आएंगे। फोर्सिथ को लिया, जो कि अपनी टीम के कैप्टन है, नंबर तीन पे आपको बैटिंग करते नजर आएंगे। सी थॉमस को लिया, जो कि आपको मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करके दे सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में मैंने यहाँ पर आंद्रे फ्लेचर को ट्राई किया है, जो कि आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों प्रॉपर करके देने वाले हैं। दो ओवर का कंफर्म बॉलिंग कराते हैं और आपको ये ओपन करते हुए नजर आते हैं और पहले ही मैच में इन्होंने बता दिया था ये कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर ये रहने वाला है। उसके अलावा यहाँ पर मैंने एलेक्सिस को अपनी टीम में ट्राई किया है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग कराएंगे। डेनरो चार्ल्स आपको एक ओवर की बॉलिंग करके दे सकते हैं या फिर इनकी टीम इनसे दो ओवर की बॉलिंग भी करवा सकती है और ये आपको बैटिंग करते हुए भी नजर आ जाएंगे। डी नेट की मैं बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, दो ओवर का बॉलिंग स्पेल पिछले मैच में कराया था और नंबर तीन पर ये बैटिंग करने आया था, तो हो सकता है कि इसको जो टीम है वो थोड़ा और प्रमोट करे और थोड़ा इनको ऊपर बैटिंग के लिए भेजे। उसके अलावा मैंने यहाँ पे डी साइरस को लिया, ये भी आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देने वाले हैं। हेडसन जैक्सन इंपॉर्टेंट प्लेयर है, विकेट टेकर बॉलर है, विकेट निकालने वाला गेंदबाज है, तो इसको भी आप लोग अपनी टीम में ज़रूर रखिएगा। और जो मेरा लास्ट पिक यहाँ पे जे नॉयल है, जो कि आपको मिडल ओवर्स में आकर बॉलिंग करा के दे सकते हैं, जहाँ पर विकेट गिराने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं और वहाँ पर ये काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कराकर आपको विकेट्स निकाल कर दे सकते हैं। तो अपनी इस टीम में अगर मैं बात करूं तो कैप्टन वाइस कैप्टन, तो कैप्टन आप सभी लोग आंद्रे फ्लेचर को बनाएगा। वाइस कैप्टन यहाँ पर मैं डेरन नेट को बनाऊंगा। अगर आप बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर एलेक्सिस को ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं ऑलवेज आपसे कहता हूं कि captain vice captain always opposite team के बनाइए ताकि आपको दोनों टीम से अच्छे खासे पॉइंट कलेक्ट हो सके।
तो यहाँ पर मैं अपनी इस टीम को सेव कर देता हूँ। आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जहाँ पर भी आप लोग प्ले कर रहे हो वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम को यूज़ कर सकते हो। तो ये बिल्कुल मेरी सेफ एसएल टीम रहने वाली है, जिसको आप लोग small league head to head में ट्राई कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ अपनी जीएल टीम की, तो जीएल टीम में यहाँ पर मैं कुछ काफ़ी ज़्यादा चेंजेस करूँगा। सबसे पहले यहाँ पर मैं अपनी टीम में सी थॉमस की जगह पर जॉर्डन को पिक करूँगा। दूसरा चेंज यहाँ पर मैं करने वाला हूँ ऑलराउंडर सेक्शन से डी चार्ल्स को मैं अपनी टीम से बाहर रखूंगा, इनकी जगह पर मैं यहाँ पर सी जे थॉमस को पिक कर लूँगा। उसके अलावा यहाँ पर मैं जे नोएल की जगह पर जे बड्डी को अगर आप लेना चाहते हो तो आप यहाँ पर जे थॉमस की जगह पर जे बड्डी को ले सकते हैं। बाकी यहाँ पर मैं डी जॉर्ज को ट्राई कर लूँगा। तो ये मेरी फुल रिस्की जीएल टीम रहने वाली है। और अपनी इस जीएल टीम में अगर मैं बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन आपको आंद्रे फ्लेचर को ही बनाना है और वाइस कैप्टन भी यहाँ पर मैं डी नेट को रखूँगा, क्योंकि कैप्टन और वाइस कैप्टन के साथ आपको कोई भी चेंजेस नहीं करना है। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है हमारा कॉम्बिनेशन बेस्ट होता है, हमारी टीम बेस्ट होती है, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन पे अगर हम रिस्क लेते तो हम लोग लॉस कर जाते हैं। तो ये मेरी रिस्की जीएल टीम रहने वाली है। एक बार आप लोग इसका भी प्रीव्यू, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें और जहाँ पर भी आप लोग प्ले कर रहे हो वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम को यूज़ कर सकते हो। बाकी जो मेरी safe head to head team रहेगी वो ये रहने वाली है। तो दोस्तों उम्मीद करूँगा आपको ये वीडियो अभी तक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो आपने अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हो, पहली बार हमारे चैनल्स की वीडियोस को वॉच कर रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में जो घंटा है उसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर ये काम कर लेना। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट रहेगी, जो भी मेरी फाइनल टीम रहेगी, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जहां पर करेंटली उनचास सौ से ज़्यादा मेंबर्स जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम्स का प्रॉफिट उठा रहे हैं। तो आप लोग भी टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं, आप लोग भी फाइनल अपडेट पाना चाहते हैं लाइन पर टॉस के बाद, तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। आपको कमेंट सेक्शन में जाना है, जो सबसे पहले नंबर पर कमेंट हो, जो सबसे टॉप पर कमेंट हो, जो कमेंट पिन किया गया हो, वो मेरे चैनल का लिंक होगा, जिस पर क्लिक करके सीधा आप लोग हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे और बाकी मेंबर्स की तरह फ्री टीम्स का प्रॉफिट उठा पाएंगे। अगर लिंक वर्क ना करे, कमेंट में ही आपको चैनल का नेम भी मिल जाएगा, जिसको सर्च कर कर भी आप लोग हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। तो ये काम ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर ये काम कर लीजिएगा। तो भाइयों मैं मिलूंगा आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जितने भी मैचेस हैं जहाँ पर भी आप इन्वेस्ट करें ऑलवेज विन करें हमारे टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।